एक के बाद एक प्रॉब्लम आ रही है। जैसे कि आप जानते ही हैं कि भाई 31 जनवरी 2024, ये भी जो महीना गया ना, इसकी लास्ट डेट थी कि आपको अपने फास्टैग का केवाईसी कर लेना है। अब जिन लोगों ने कर लिया उन्होंने कर लिया, अब जिन लोगों ने नहीं किया तो सिंपल है, आज की डेट में उनका फास्टैग डीएक्टिवेट हो गया होगा या फिर बंद हो गया होगा। अब ये सब कुछ चल ही रहा था, उसके बीच पहली फरवरी 2024 यानी कि अभी ये दो दिन पहले ही एक बड़ी न्यूज आ गई कि आरबीआई ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक को बैन कर दिया, या फिर मैं कहूं कि उस पर एक एक्शन लिया है जिससे पेटीएम पेमेंट्स बैंक किसी भी तरह की बैंकिंग सर्विसेज नहीं दे पाएगा। हालांकि जो लास्ट डेट है वो 29 फरवरी 2024 की है, उसके बाद तो भाई आप पेटीएम पेमेंट्स बैंक में किसी भी तरह का ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे, ना ही क्रेडिट कर पाएंगे, ना ही डेबिट कर पाएंगे, ना वॉलेट में पैसे दे पाएंगे, कुछ भी नहीं कर पाएंगे। एक तरह से कहे हर तरह की banking services Paytm payments bank से बंद कर दी जाएगी। अब ये सारी बातें सुनकर उन लोगों को बहुत ज्यादा टेंशन आ गया जिन्होंने फास्टैग पेटीएम से लेकर रखा हुआ है, मतलब उनकी गाड़ी के ऊपर पेटीएम का फास्टैग लगा हुआ है। अब वो टेंशन ले रहे हैं कि भाई अब हमारे फास्टैग का क्या होगा, क्या बंद हो जाएगा फास्टैग, क्या फास्टैग का जो भी बैलेंस हमने करके रखा है वो चला जाएगा, हम उसे नहीं निकाल पाएंगे, ये होगा वो होगा क्या होगा। तो देखो सारी चीजें मैं भी आपको क्लियर कर देता हूं। सबसे पहले आपका पेटीएम वाला जो फास्टैग है ना वो बंद नहीं होगा। अगर 29 फरवरी के बाद भी आप उसे यूज करना चाहते हैं तो यूज कर सकते हैं। बस शर्त यह है कि अभी आपके फास्टैग के वॉलेट में कितना पैसा है। फॉर एग्जांपल कि आपने फास्टैग के वॉलेट में एक हजार रुपए का बैलेंस करके रखा हुआ है, देखिए बात हो रही है पेटीएम पेमेंट्स बैंक की, ठीक है, तो वॉलेट में अगर एक हजार रुपया है तो आप उसे उनतीस फरवरी के बाद भी यूज कर पाएंगे। बट अगर 29 फरवरी के बाद वो हजार रुपए खत्म हो जाते हैं तो आप दोबारा से पेटीएम पेमेंट्स बैंक के वॉलेट में पैसा ऐड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आरबीआई ने जो है ना 29 फरवरी लास्ट डेट दी है पेटीएम पेमेंट्स बैंक को, उसके बाद हर तरह के बैंकिंग सर्विसेज को बंद कर दिया जाएगा। यानी कि बाद में 29 फरवरी के बाद में आप वॉलेट में पैसा ऐड नहीं कर पाएंगे। अब पैसा ही ऐड नहीं कर पाओगे तो फिर फास्टैग कैसे यूज कर पाओगे। तो सिंपल सी बात यहां पर एक क्लियर हो जाती है कि 29 फरवरी के बाद भी हम पेटीएम के अंदर फास्टैग को यूज नहीं कर सकते। बट अगर दो तीन चार पांच हजार का अपने बैलेंस करके रखा हुआ है तो हो सकता है कि आप लंबे टाइम तक पेटीएम के थ्रू ही फास्टैग को यूज कर सकते हैं, क्योंकि यहां पर साफ साफ पेटीएम ने कहा है कि अगर वॉलेट में पैसा है तो आप यूज करो, कोई दिक्कत नहीं है, बट 29 फरवरी के बाद आप वॉलेट में पैसा ऐड नहीं कर पाओगे। तो एक बात बिल्कुल यहां पर क्लियर हो जाती है। फिर भी अगर आपने पेटीएम से लिए हुए फास्टैग को बंद करवा देना चाहते हैं या फिर किसी दूसरी बैंक के साथ लिंक करवाना चाहते हैं, पोर्ट करवा देना चाहते हैं, तो वो प्रोसेस भी मैं आपको इस वीडियो के अंदर बता देता हूं। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं itech. तो सबसे पहले आपको उस नंबर से डायल करना होगा जिस नंबर का यूज आपने अपने पेटीएम के फास्टैग को लेने के लिए यूज किया है। मतलब समझ रहे हो ना, जिस नंबर से आपका फास्टैग चल रहा है, तो आपको ये वाला नंबर डायल करना है। नंबर डायल करने के बाद आपको दो प्रेस करना है, फिर इसके उसके बाद एक और उसके बाद तीन, यानी कि 213 प्रेस करना है। 213 नंबर जो है यहाँ पर दिए हुए है वो प्रेस करना है। इसके बाद आपको एक मैसेज आएगा और ये मैसेज ऑफिशियली पेटीएम के तरफ से फास्टैग को लेकर आएगा। और जैसे ये मैसेज आपको मिल जाता है तो सिंपल है, आपको यहाँ पर एक लिंक मिलेगी, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो सीधा पेटीएम ऐप ओपन होगा। देखिए ब्राउजर पे नहीं जाना है, ये सीधा पेटीएम ऐप पर ही आपको लेकर जाएगा। तो पेटीएम ऐप जैसे ही ओपन हो जाती है, इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो अपना यूपीआई आईडी आपको यहाँ पर दिखाई देगा। सिंपल है, आप अपने यूपीआई आईडी पर जो है वो क्लिक कर दें। अब देखो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको काफी सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो यहाँ पर आप सिंपल एक ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं कि भाई जो आपने आपका व्हीकल है या फिर जो भी गाड़ी है वो बेच दी है, तो I am selling my vehicle पे क्लिक कर देता हूं और मैं प्रोसीड करता हूं यहाँ पर। और यहाँ पर एक बड़ा सा बटन आ जाएगा कि transfer FASTag to another Paytm user, ठीक है। तो नहीं, यहाँ पर आपको क्लिक नहीं करना है, आपको क्लिक करना है क्लोज फास्टैग पर। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जो भी रिफंड अमाउंट है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा और क्लोज फास्टैग का एक बटन भी आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ पर क्लिक करके आप अपने जो फास्टैग का है, जो भी पेटीएम वाला फास्टैग है हमारा, उसे क्लोज कर सकते हैं। बट इसके बाद का भी एक प्रोसेस है, वो आपको जरूर से समझना होगा। तो चलिए मैं फटाफट से इसे जो है यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ। बट ये क्लोज होने में भी 5 से 7 दिन लेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपका जो फास्टैग है will be closed within 5 to 7 working days. तो चलिए मैं इसे यहाँ से इसे क्लोज कर देता हूँ। क्लोज करने के बाद अब यहाँ पर ये कहेगा कि जो भी फास्टैग का बारकोड है या फिर जो भी स्टिकर आपको मिला हुआ है उसे आपको डिस्ट्रॉय करना होगा, या फिर जो भी उसकी फास्टैग की बारकोड की इमेज है उसे फाड़ देना होगा, या फिर जो भी है उसे खराब कर देना है, मतलब एक तरह से कहना है डिस्ट्रॉय कर देना है। और उसकी फोटो कैप्चर करके आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी ताकि पेटीएम को लगे कि भैया आपने जो फास्टैग का बारकोड है उसे जला दिया है या फिर फाड़ दिया है या फिर उसे डिस्ट्रॉय कर दिया है। तो वो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। हालांकि आप चाहें तो इसे बाद में भी अपलोड कर सकते हैं, will do it later. अगर मैं इस पर क्लिक कर देता हूं तो मैं इसे बाद में भी अपलोड कर सकता हूं। बट आप अपलोड कर दोगे तो बहुत ही जल्द आपका जो पेटीएम से लिया हुआ फास्टैग है वो बंद कर दिया जाएगा। तो फटाफट से इसे अपलोड कर देना। और ये सब कुछ अगर आपको नहीं करना है, अगर आप थोड़े बहुत टैकी है मेरी तरह, तो सिंपल है, आपको पेटीएम के अंदर फास्टैग लिखकर सर्च करना है, फास्टैग में जाना है, मैनेज फास्टैग में जाना है और हेल्प में जाकर अपने फास्टैग को डीएक्टिवेट कर सकते हैं या फिर परमानेंट बंद कर सकते हैं। अब ये तो भाई बात हो गई फास्टैग को बंद करने की, बट पोर्ट कैसे करना है तो देखो हमने रिसर्च कर लिया और भी कई सारे यूट्यूबरों ने रिसर्च किया होगा कि अभी फिलहाल आप पेटीएम पेमेंट्स बैंक के फास्टैग को किसी दूसरी बैंक में पोर्ट नहीं कर सकते, कोई पोर्ट की फैसिलिटी है ही नहीं। अभी कोई फैसिलिटी नहीं है कि आप किसी भी बैंक का फास्टैग किसी दूसरी बैंक में पोर्ट कर पाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आपको क्या करना होगा, पहले अपने पेटीएम पेमेंट्स बैंक के फास्टैग को बंद करना होगा पूरी तरीके से, मतलब बंद हो गया, उसके बाद आप किसी भी बैंक में फास्टैग के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप कमेंट करोगे तो मैं एक और वीडियो भी बना के आपको बता सकता हूं कि कैसे आप किसी भी बैंक से फास्टैग ले सकते हैं, वो भी चुटकियों में। तो कमेंट करना भाई। और वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने उन सभी दोस्तों को जिन्होंने फास्टैग जो है वो पेटीएम से लेकर रखा हुआ है या फिर उनके पास फास्टैग है, जरूर से शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी इन सभी अपडेट के बारे में पता चल जाए। और ऐसे वीडियो अगर आप आगे भी देखना चाहते हैं, सिंपल चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कीजिएगा, क्योंकि यहां पर आपको डेली नए नए वीडियोस मिलते रहेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों, टेक केयर, बाय।